दोस्तों, अगर आप जनसेवा केंद्र चलाते हैं या फिर आप कोई भी ऐसी सर्विस प्रोवाइड करते हैं जो कि ऑनलाइन होती है, अगर आप ऐसी कोई भी सर्विस में डील करते हैं तो आपके पास कमाने का एक बहुत अच्छा मौका हो सकता है। अगर आप ऐसी कोई भी सर्विस नहीं भी करते हैं तब भी आप एक छोटी सी दुकान खोलकर आप 30 से पैंतीस हजार रुपए हर महीने कमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि IRCTC अपनी फ्रेंचाइजी पार्टनरशिप प्रोग्राम लेकर आया है, जिसके तहत अगर आप IRCTC के साथ जुड़कर काम करते हैं तो आप हर महीने 20 से तीस हजार रुपए आराम से कमा सकते हैं। ये रकम इससे ज्यादा भी हो सकती है और इससे कम भी हो सकती है, वो डिपेंड करता है आपकी मार्केटिंग के ऊपर। अगर आपकी दुकान की लोकेशन बहुत अच्छी है तो आप इसमें ज्यादा पैसा भी कमा सकते हैं, और अगर आपकी दुकान की लोकेशन बहुत अच्छी नहीं भी है तो आप लगभग बीस हजार रुपए महीने के तो आराम से कमा ही सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि किस तरीके से आप IRCTC के साथ जुड़कर काम कर सकते हैं और महीने के 25 से तीस हजार रुपए कमा सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, IRCTC के साथ जुड़कर आप अगर काम करना चाहते हैं तो आपके पास एक बहुत अच्छी कमाई का मौका है। आप महीने की इससे अच्छी कमाई कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको कुछ इन्वेस्टमेंट भी करना होगा, जो कि आपको IRCTC के नाम से डीडी बनवाकर जमा करना होगा। जी हाँ दोस्तों, IRCTC का कहना है कि अगर आप उसका लाइसेंस लेते हैं और उसके आप टिकट पार्टनर बन जाते हैं तो आपके लिए बीस हजार रुपए इन्वेस्ट करने होंगे, जो कि बिल्कुल रिफंडेबल होंगे, क्योंकि एक साल के बाद आपको ये पैसा वापस मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब आपको विस्तार से बताते हैं कि किस तरीके से आप IRCTC के साथ जुड़कर काम कर सकते हैं। इसके लिए आपको बीस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट लगेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बीस हजार रुपए IRCTC के नाम से डिमांड ड्राफ्ट बनवाना होगा और वो आपको जमा करना होगा। ये पैसा आपका रिफंडेबल होगा। जब भी आप इसका लाइसेंस रद्द करते हैं या फिर जो भी टर्म्स एंड कंडीशन IRCTC ने रखी हुई हैं उसको पढ़कर आप एक बार इसमें पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं और आप अपने टिकट पार्टनरशिप प्रोग्राम का लाइसेंस ले सकते हैं, जिसके बाद आपको एक लाइसेंस मिल जाता है और लाइसेंस के साथ-साथ आपको एक ट्रेनिंग किट भी प्रोवाइड की जाती है, जिस किट में आपको कुछ बेसिक इक्विपमेंट मिलेंगे जिससे आपकी ट्रेनिंग बेसिक हो सके और आसानी से आप एक सॉफ्टवेयर पे काम कर सकें। तो ये सारी चीजें आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती हैं। इसके लिए आपको एक काम और करना होगा, हर साल आपको ये लाइसेंस रिन्यू कराना होगा और इस रिन्यू कराने के लिए आपको पांच हजार रुपए हर साल देने होंगे। अब आपको बताते हैं इसके बिजनेस के बारे में कि आप इसके बिजनेस से कितना पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों, अगर एक रिपोर्ट की माने तो IRCTC की वेबसाइट पर हर मिनट लगभग दस हजार टिकट बुकिंग होते हैं। जी हाँ दोस्तों, हर मिनट IRCTC की वेबसाइट पर लगभग दस हजार टिकट बुकिंग होते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, IRCTC सिर्फ रेलवे में ही डील नहीं करता, वो बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर में भी अपना बिजनेस बढ़ा रहा है और साथ ही साथ उसमें काम भी कर रहा है।
अगर आप irctc के साथ जुड़कर काम करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा मौका हो सकता है। अब बात कर लेते हैं इसकी कमीशन की। अगर आप कोई भी एक एसी का टिकट बुक कराते हैं तो आपको पचास रुपए हर एक टिकट पर कमीशन होगी और साथ ही साथ आप अपना जो भी चार्ज रखते हैं उसके हिसाब से आप अपना पैसा बना सकते हैं। अगर आप कोई भी एक स्लीपर का टिकट कराते हैं तो उसमें हर एक टिकट पर आपको तीस रुपए की कमीशन मिलती है। अगर दोस्तों हम इस ग्राफ को पकड़ के चलें और मान लें आपने हर रोज 10 टिकट एसी के बुक कर दिए और 10 टिकट आपने स्लीपर के बुक कर दिए, तो आपको हर रोज लगभग आठ सौ रुपए की इनकम हो जाती है, जिसके थ्रू आपको हर महीने लगभग चौबीस हजार रुपए की इनकम होगी। और चाहें तो आप एक अपना पर्सनल चार्ज भी रख सकते हैं दुकान के साथ साथ, जो कि आप कस्टमर से दस रुपए या पंद्रह रुपए हर टिकट पर ले सकते हैं, जो कि आपका सर्विस चार्ज हो सकता है। उसमें आप दस रुपए या पंद्रह रुपए जो भी आप सर्विस चार्ज रखना चाहें वो आप कस्टमर से ले सकते हैं। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप उनको कैसी सर्विस देना चाहते हैं। अगर आप बेसिक टर्म भी पकड़ लेते हैं तो आप महीने के बीस से चौबीस हजार रुपए आराम से कमा सकते हैं। और आपकी दुकान की लोकेशन बहुत अच्छी है तो आप इसमें तीस से पैंतीस हजार रुपए भी हर महीने कमा सकते हैं। इसमें आपको दो फायदे होंगे, एक तो आपकी दुकान की रीच बढ़ेगी, आपके कस्टमर की रीच बढ़ेगी और साथ ही साथ आपके प्रोडक्ट में भी फायदा होगा। अगर आप अपनी दुकान पर कोई भी प्रोडक्ट सेल करते हैं या फिर कोई और सर्विस प्रोवाइड करते हैं तो उसमें भी आपके कस्टमर की बढ़ोतरी होगी। आशा करता हूं दोस्तों ये जानकारी आपके काम की होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। और आज की वीडियो देखने के लिए एक बार फिर से आपका धन्यवाद।